हेलो दोस्तों, अगर आपका YouTube channel को अभी सर्च करता है और Search में सबसे ऊपर नहीं आता है तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ सेटिंग्स बताऊंगा जो कि आपको अपने YouTube channel पे करना है। और ये सारे सेटिंग को करने के बाद आपका जो चैनल है वो सबसे ऊपर आएगा Search में। तो यहाँ पे ये कौन कौन सा सेटिंग है ये बताने से पहले यहाँ पे आप लोग को कुछ बातों को ध्यान में रखना है, जो अगर आप ये सारे बातों को भी ध्यान में रखते हैं तो आपका चैनल यहाँ पे बहुत जल्दी Search में आएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले तो जब भी आप अपने YouTube channel का नाम रखते हैं तो वो बहुत ज्यादा यूनिक होना चाहिए। आप ये आप यहाँ पे क्या अप्लाई कर सकते हैं, कैसे यूनिक पता कर सकते हैं, तो मान लीजिए आप जो भी अपने चैनल के लिए नाम जो भी सोच रहे हैं, वो जो भी आपने नाम सोचा वो YouTube पे आना और वहां पे सर्च करना वही नाम कि क्या इस नाम से पहले से कोई चैनल बना तो नहीं है। अगर नहीं बना होगा तो उस चैनल का नाम अपने YouTube channel के लिए आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद सेकंड में यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको अपने YouTube channel को पूरे अच्छे तरीके से कस्टमाइज करना है। अब यहाँ पे कस्टमाइज किस तरीके से करना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आप लोग को साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको मेरे चैनल की तरह कस्टमाइज करके रखना है। आपको क्या करना है, आपका जो चैनल है उसमें आपको बैनर अच्छे से लगा करके रखना है, साथ में यूट्यूब चैनल लोगो जो है वो आपको लगा करके रखना है। साथ में नीचे देख सकते हैं यहाँ पे पॉपुलर अपलोड्स का जो यहाँ पे टैब है वो मैंने यहाँ पे लगा करके रखा है। उसके नीचे अपलोड्स का जो ऑप्शन है वो मैंने लगा करके रखा है और नीचे यहाँ पे कुछ प्लेलिस्ट मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया होम पेज में। तो इस तरीके से आपको अपने चैनल को कस्टमाइज करना है। अगर आप ये कस्टमाइज नहीं करेंगे फिर भी आपका यूट्यूब चैनल पे Search पे आ सकता है, अगर आपका चैनल का नाम बहुत ज्यादा यूनिक होगा तो। और अगर आप ये सारा कुछ करके रखेंगे तो आपका चैनल बहुत ज्यादा प्रोफेशनल लगता है और Search पे बहुत जल्दी आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, अबाउट सेक्शन में आपको आना है और यहाँ पे आपके चैनल का कैटेगरी जिस भी कैटेगरी से रिलेटेड है उसका कुछ कीवर्ड आपको यहाँ पे अबाउट सेक्शन में डाल देना है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे ध्यान देते हो तो यहाँ पे मैंने तीन कीवर्ड यूज किया है, YouTube channel tips and tricks, उसके बाद सेकंड यूट्यूब अपडेट्स, उसके बाद थर्ड मैंने यहाँ पे यूज किया how to grow YouTube channel. तो इस तरीके से आपको अपने चैनल के कैटेगरी से रिलेटेड, टॉपिक से रिलेटेड कुछ कीवर्ड आपको अपने अबाउट सेक्शन में डाल देना है। अब चलिए मैं आप लोगों को कुछ सेटिंग्स के बारे में बता देता हूं। अगर आप ये सेटिंग भी अपने यूट्यूब चैनल पे कर लेंगे तो आपका जो चैनल है वो सबसे ऊपर आएगा Search में। तो चलिए मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये सारे सेटिंग को करने के लिए आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है और यहाँ पे आप youtube.com Search कर सकते हैं। तो नीचे यहाँ जो यूट्यूब का लोगो दिख रहा है मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे यूट्यूब ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं थ्री डॉट्स का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, इस पे क्लिक करना है और नीचे आपको यहाँ पे एक डेस्कटॉप साइट का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको टिक कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये डेस्कटॉप साइट में ओपन हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं पेज रिलोड हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपके चैनल का जो लोगो दे, देखने के लिए मिलता है इस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है यूट्यूब स्टूडियो का, तो आपको क्या करना है, इस पे लॉन्ग प्रेस करके रखना है। उसके बाद जो फर्स्ट ऑप्शन मिलता है open in new tab in group, आपको इस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसा आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो नीचे साइड में देख सकते हैं दो आपको यूट्यूब का लोगो मिलता है। तो ये जो दूसरा लोगो आपको देखने के लिए मिलता है इस पे क्लिक करना है। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके चैनल का जो स्टूडियो है यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो ये मेरा ब्लॉग चैनल है, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे ब्लॉग चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
अब चलिए मैं आप लोगों को सेटिंग के बारे में बताता हूँ। तो नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक सेटिंग का आइकन देखने के लिए मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको एक यहाँ पे टैब देखने के लिए मिलता है इस तरीके से। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे आपको यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आपको मिलता है चैनल का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पे आपको कुछ बेसिक सेटिंग्स मिल जाते हैं जो कि आपको अपने YouTube channel पे करना है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको लैंग्वेज, कैटेगरी ये सब सेट कर देना है। अगर नहीं पता है तो मैंने पूरा सेटिंग के बारे में पहले भी एक वीडियो में बताया है, अगर वो वीडियो मुझे मिलेगा तो ऊपर मैं डाल दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले तो आपको यहाँ पे फीचर एंड एलिजिबिलिटी का ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है। सबसे पहले ये है तो ये एनेबल हो जाएगा, और सेकंड आपको यहाँ पे मिलता है एक ऑप्शन, तो इसमें आपको क्या करना है, आपको अपने YouTube channel को मोबाइल नंबर से वेरीफाई कर लेना है। अब आप यहाँ पे अपने YouTube channel को मोबाइल नंबर से वेरीफाई कर लेंगे तो Search में भी आपका YouTube channel आएगा और साथ में आप जो भी वीडियो अपलोड करेंगे अपने चैनल में उसमें आपको थंबनेल लगाने का ऑप्शन मिल जाएगा। इसलिए आपको अपने YouTube channel को मोबाइल नंबर से वेरीफाई कर लेना है। अगर नहीं पता है तो इस पर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो ऊपर आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मैं वीडियो का लिंक डाल दूंगा। अब यहाँ पे ये तो आपने यहाँ से मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लिया, तो फिर आपको क्या करना है, बेसिक इन्फो का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिल जाता है कीवर्ड्स का। अब यहाँ पे आपको कीवर्ड डालने में थोड़ा सा यहाँ पे मैं आप लोग को टिप्स बता देता हूँ। अगर आप ये टिप्स को फॉलो करके अगर कीवर्ड डालेंगे अपने YouTube channel पे तो आपका जो चैनल है वो सबसे ऊपर आएगा। तो यहाँ पे क्या करना, मान लीजिए मेरा जो चैनल है वो है The Smart Series, तो मैं अपने चैनल का जो कीवर्ड है किस तरीके से डालूंगा। सबसे पहले तो जो फर्स्ट होगा द का फर्स्ट वर्ड वो मैं कैपिटल में रखूंगा, फिर स्मार्ट का यस, फिर सीरीज का यस। तो इस तरीके से कैपिटल वर्ड में The Smart Series में एक बार डालूंगा। फिर यहाँ पे लोग किस तरीके से मेरे चैनल को सर्च कर सकते हैं ये आपको यहाँ पे इमेजिन करना है। यहाँ पे शायद The Smart Series के जगह पे स्मार्ट सीरीज भी सर्च कर सकते हैं या फिर मेरे नाम से भी सर्च कर सकते हैं राहुल कुमार। इस तरीके से आपको क्या करना है, आपके चैनल का जो नाम है वो अलग अलग तरीके से यहाँ पे आपको कीवर्ड में डाल देना है। अब यहाँ पे सेकंड टिप आपको यहाँ पे ये अप्लाई करना है कि आपके चैनल से रिलेटेड मतलब जो भी टॉपिक है उसका कुछ टाइटल डालना है। जैसे कि मैं यहाँ पे YouTube के बारे में बताता हूँ कि YouTube channel grow कैसे करें, तो मैं यहाँ पे कीवर्ड में डाल सकता हूँ how to grow YouTube channel, YouTube channel grow कैसे करें, ये मेरा दो कीवर्ड होगा जो मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ। उसके बाद मेरे चैनल से रिलेटेड जो कॉमन कीवर्ड होगा वो होगा कि अपने चैनल पे सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं या फिर यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं। तो यहाँ पे मैं ये भी कीवर्ड डाल सकता हूँ how to get more subscribers, या फिर ऐसा भी मैं डाल सकता हूँ how to complete 4000 hour watch time. तो ये जो मेरे वीडियो से रिलेटेड जो भी कीवर्ड होगा, जो टाइटल होगा, वो मैं यहाँ पे डालूंगा। अब इससे फायदा क्या होता है, तो कोई भी अगर यूट्यूब पे जाकर के ये सर्च करेगा कि यहाँ पे YouTube channel पे views कैसे बढ़ाएं, सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं या फिर वॉच टाइम कैसे बढ़ाएं, तो वहां पे मेरा वीडियो भी वहां पे आ सकता है।
इसलिए यहाँ पे आपको कीवर्ड कुछ इस तरीके से डालना है। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे आपका जो चैनल वो सर्च पे कैसे आ सकता है। और साथ में इसी वीडियो में आप, मैंने आप लोग को कुछ ऐसा भी टिप्स बताया जिसको अप्लाई करने के बाद आपके वीडियोस पे views भी बढ़ सकते हैं। अब मैं आप लोग को एक और इंपॉर्टेंट जानकारी दे देता हूं कि यहाँ पे अगर मान लीजिए आपने एक यूट्यूब चैनल बनाया और उसमें आपने एक भी वीडियो अभी तक अपलोड नहीं किए, तो अगर आप वीडियो अपलोड करके नहीं रखेंगे अपने चैनल पे और अगर आप सर्च करेंगे तो आपका जो चैनल है वो सर्च लिस्ट में कभी भी नहीं आएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कम से कम आपके चैनल पे पांच वीडियो आपको अपलोड करके रखना चाहिए। बहुत सारे लोगों का एक ही वीडियो अपलोड करते हैं और उनका चैनल बहुत ज्यादा यूनिक होता है, मतलब यूनिक नेम होता है, तो सबसे फर्स्ट वीडियो में ही सबसे ऊपर में आ जाते हैं। लेकिन यहाँ पे बहुत सारा जो कॉमन नेम होता है, अगर वैसा अगर आपके चैनल का नाम है तो यहाँ पे आपको कम से कम पांच वीडियो आपको अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करके रखना है, उसके बाद ही आपका चैनल सर्च पे आएगा। तो यहाँ पे आप लोग को सारा कुछ समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी डाउट है तो आपको क्या करना है, नीचे कमेंट करके पूछ लेना है, क्योंकि मैं कमेंट में आप लोग को रिप्लाई दे दूंगा। और ऐसे ही यूजफुल वीडियोज देखने के लिए आपको इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।